हेलो गाइस, क्या हालचाल, स्वागत है आपका हमारे चैनल Pacific Accounts में। आज हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 5 accounting ratio के क्वेश्चन नंबर 15 से लेके 20 तक, 20 बी तक आज हम कवर कर लेंगे। सो क्वेश्चन नंबर 14 तक हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन देखना है तो जाके देख सकते हो इस चैप्टर की प्लेलिस्ट से। प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। कोई भी क्वेरी होती है ज्वाइन कर सकते हो आप हमारा Telegram group Pacific Accounts, link video के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। इस ग्रुप का भी वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के पास, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट कर दो ज्यादा से ज्यादा। सो, देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। क्या गिवन है इस क्वेश्चन के अंदर? क्वेश्चन नंबर 15 देखो, यहां बोला क्वेश्चन में a business has a current ratio 4 ratio 1 and the quick ratio is 1.2 ratio 1. If the working capital is 180, calculate the total current assets and the inventory calculate करना है। So current ratio क्या गिवन है अपने पास? करंट, current ratio होता क्या है? Current assets upon current liabilities means 4 by 1, कितना गिवन है? 4 रेशियो 1। तो अगर हम यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर ले तो अपने पास करंट एसेट्स किसके इक्वल आ जाएंगे? 4 टाइम्स ऑफ करंट लायबिलिटीज के। एंड now working capital क्या होती है? Current assets minus current liability. Working capital कितनी गिवन है? 1,80,000। 1,80,000 is equal to current assets की क्या वैल्यू निकाली हमने? 4 times of current liability. 4 times of current liability minus current liability, तो क्या मान ले इसको? 1 टाइम ऑफ करंट लायबिलिटी, कुछ नहीं लिखा तो 1 मान लेंगे। So 1,80,000 is equal to 3 times of current liability, 4 times minus 1 time, 3 times of current liability, 3 multiply equal to से दूसरी साइड ले जाओ, divide. So 1,80,000 divided by 3 is equal to current liability, तो करंट लायबिलिटी कितना आ जाएगा? 60,000। करंट लायबिलिटी कितना हो गया अपने पास? 60,000। अगर हम यहाँ पे करंट एसेट्स की वैल्यू निकालें तो कितना आ जाएगा? 4 times of current liability that is 60,000, तो ये हो जाएगा 2,40,000 is current assets. Current assets कितने हो गए अपने पास? 2,40,000 के। लेकिन क्वेश्चन ने क्या बोला? टोटल करंट एसेट्स के साथ क्या निकालनी है? इन्वेंट्री। इन्वेंट्री निकालनी है। करंट एसेट्स से हम डायरेक्ट इन्वेंट्री नहीं बता सकते, तो पहले क्या कैलकुलेट करेंगे? Quick assets. तो क्विक एसेट्स क्या आ जाएगा? अब क्विक एसेट्स के लिए क्या गिवन है अपने पास? quick ratio. और quick ratio क्या अपने पास? 1.2 ratio 1। So quick ratio is equal to quick assets upon current liability. Quick ratio क्या है? 1.2 by 1 is equal to quick assets upon current liabilities are 60,000। अगर हम इसे सोल्व कर लें, क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो 1.2 times into 60,000 is equal to quick assets. So 1.2 into 60,000 कितना आ जाएगा? 72,000 is equal to quick assets. Quick assets कितने हो गए अपने पास? 72,000 के। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है क्वेश्चन में? इन्वेंट्री। इन्वेंट्री कैसे आएगा? Current assets minus quick asset. काफी बार कर चुके ये फॉर्मूला, तब तक याद भी हो गया होगा आपको। सो 2,40,000 माइनस 72,000, 240 माइनस 72,000। तो अपने पास इन्वेंट्री आ जाएगी 1,68,000 रुपीज की। कितनी आ जाएगी? 1,68,000 की इन्वेंट्री आ जाएगी। ये अपने पास आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर 15 का। देखते हैं next question, question number 16। So current ratio 2.4 is to 1, कुछ नहीं बोला तो क्या मानेंगे? 2.4 is to 1। Current assets are 96, inventory this forty two, uh, 42,000। Calculate the liquid ratio. क्या कैलकुलेट करना है? लिक्विड रेशियो इजी है। currentratio क्या होता है अपने पास? Current assets upon current liability is equal to कितना गिवन है? 2.4 बाई 1। सो हम यहाँ पे कैसे लिख ले? करंट एसेट्स क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे ना। सो करंट एसेट्स क्या आ जाएंगे? 2.4 टाइम्स ऑफ करंट लायबिलिटी। अब करंट एसेट्स कितने हैं? 96,000 is equal to 2.4 times of current liability. 2.4 multiply equal to से दूसरी साइड डिवाइड में 96,000 divided by 2.4 is equal to current liability. अच्छा, इसे सोल्व कैसे करेंगे? 96,000 डिवाइडेड बाई 2.4, 2.4 को हम कैसे लिख सकते हैं? 24 बाई 10। अच्छा, यहाँ पे 24 अपॉन 10 करेंगे, वो मल्टीप्लाई में चला जाएगा। मैथ सही है, इतना मैं मान सकता हूं कि इतनी मैथ्स आपको आती होगी, नहीं आ रही तो जैसे मैं कर रहा हूं वैसे सुनते जाओ, ठीक है। चलो अब हम इसे डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा ये 4000। सो करंट लायबिलिटीज कितनी हो जाएगी अपने पास? 40,000 की करंट लायबिलिटी हो जाएगी, ठीक है। करंट लायबिलिटी कितनी आ गई? 40,000। अब हमें क्वेश्चन में कैलकुलेट क्या करना है? लिक्विड रेशियो हमें कैलकुलेट करना है। तो लिक्विड रेशियो के लिए फॉर्मूला क्या अपने पास? लिक्विड रेशियो का जो फॉर्मूला होता है वो होगा लिक्विड एसेट्स अपॉन या फिर क्विक एसेट्स अपॉन क्या आ जाएगा? Current liability. अच्छा, करंट लायबिलिटीज तो हमने कैलकुलेट कर ली 40,000 की, लेकिन लिक्विड एसेट्स कहां से आएंगे? लिक्विड एसेट्स आएंगे करंट एसेट से माइनस कर लेंगे। क्या माइनस कर लेंगे? इन्वेंट्री को हम माइनस कर लेंगे क्योंकि एक ही आइटम है। करंट एसेट्स कितनी अमाउंट है? 96,000 माइनस इन्वेंट्री कितने की? 42,000 की। तो 96 में से 42 माइनस कर दो, बैलेंस बच जाएगा 54,000। कितना बैलेंस बच जाएगा? 54,000 बच जाएगा। सो लिक्विड एसेट्स कितना आ जाएगा? 54 डिवाइडेड बाई 40। सोल्व करेंगे इससे, तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल कर लो, और जब आप इसे सोल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा 1.35 रेशियो 1। डिवाइड कर लेंगे सिंपल, 54 को डिवाइड कर लेंगे किससे? 40 से। ऐसे करके डिवाइड कर लो, आपका आंसर आ जाएगा 1.35 इज टू 1। या करके बताऊं, देखो सबसे पहले 1 40, बैलेंस कितना बचा 1 4, आगे कुछ नहीं है, पॉइंट लगाओ जीरो लिखो, ठीक है। अब किससे मल्टीप्लाई करें? 3 से, तो कितना हो जाएगा 120, कितना बचेगा 200 5 400 200 अपने पास ये ऐसे आ जाएगा। इतना मैं मान सकता हूं कि आपको आती होगी, क्लास 12th में हो, इतनी मैथ्स तो आती होगी आप लोगों को। ये हुआ क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर। इसमें ही करना था ना, लिक्विड रेशियो कैलकुलेट करना था कि क्या आंसर है 1.35 रेशियो 1, ठीक है, यही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 क्या गिवन है? Quick ratio is 1.5, current assets 1 lakh, current liability 40,000, calculate the value of inventory बताना है। बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। quick ratio गिवन है, quick ratio का फॉर्मूला अपने पास quick assets upon current liability.
और रेशियो क्या अपने पास 1.5 बाई 1, ये गिवन है 1.5 बाई 1। सो इसको ऐसे लिख ले, quick assets is equal to, cross multiply कर लो, quick assets is equal to 1.5 times of current liability and current liabilities are 40,000, तो क्विक एसेट्स कितने आ जाएंगे 1.5 मल्टीप्लाई बाय 40,000। अच्छा, अब इसे मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, ऐसे कर लो 15 बाई 10 इंटू 40,000 कर लोगे ना मल्टीप्लाई, तो 5 से कैंसिल कर लो। अब मैं ये कर तो रहा हूं लेकिन कुछ बच्चों का डाउट आएगा सर ये थ्री बाई टू कैसे आ गया, अब मेरे को वो बताना पड़ेगा फिर कमेंट में। अरे 5 से कैंसिल किया हमने। पार्टनरशिप के जब हम मैंने क्वेश्चन किए ना रेशियो वाले, तो बच्चों के ये कमेंट आ रहे थे सर ये कैंसिल कैसे हो रहे थे, ये थ्री बाई टू कैसे आ रहा है। ठीक है, हमने क्या किया, कैंसिल कर लिया 5 से, 15 और 10 5 से डिवाइड हो जाते हैं। अगर आपको नहीं आ रहा समझ में, सीधा मल्टीप्लाई करो 40 को, 40,000 को 15 से और डिवाइड बाई 10 कर दो, आंसर आ जाएगा। या फिर ऐसे कर लो, चलो 15 बाई 10 इंटू 40,000। अब मैच करने के बहुत सारे तरीके हैं, अगर आप हर क्वेश्चन के ऊपर डाउट पूछोगे तो भाई फिर तो नहीं हो पाएगा। 60,000 कितना आ जाएगा अपने पास, ये 60,000 आ जाएगा क्विक एसेट्स। क्विक एसेट्स आ गया 60,000 का। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री। अब इन्वेंट्री का फॉर्मूला क्या होगा अपने पास, current assets minus quick assets. Current assets question ने खुद बताए 1 लाख रुपए के, माइनस क्विक एसेट्स कितने के कैलकुलेट किए हमने, 60,000 के, तो इन्वेंट्री कितनी आ गई, 40,000। आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर 17। ठीक है, देखते हैं next question, question number 18। A company's inventory is 2 lakh and the total liquid assets are 8 lakh. Liquid assets are 8 lakh and the quick ratio is 2 ratio 1. Calculate the current ratio. बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले क्वेश्चन ने बोला इसकी inventory and liquid asset quick ratio given है। सबसे पहले quick ratio को उठा। quick ratio का formula quick assets upon current liability. अच्छा, इसके बहुत सारे नाम है क्विक रेशियो के, 3 नाम पढ़े थे हमने, liquid ratio, acid test ratio and the quick ratio. Paper में कोई भी मिल सकता है। currentratio के दो नाम थे, currentratio और वर्किंग कैपिटल रेशियो। जनरली जो क्वेश्चन में मिलेगा वो currentratio ही मिलेगा, वर्किंग कैपिटल बहुत रेयर चांस से पूछता है, लेकिन quick ratio, acid test ratio, liquid ratio, इन तीनों को तो साइमल्टेनियसली यूज करेगा वो, कहीं कुछ कहीं कुछ, तो ये आपको याद रखने पड़ेंगे। So quick ratio, quick assets upon current liabilities. अब क्विक एसेट्स कितने, क्विक एसेट्स कह लो या फिर लिक्विड एसेट्स कह लो, एक ही बात है। लिक्विड एसेट्स कितने के, 8 लाख रुपए के। उससे पहले रेशियो लिख ले, 2 बाई 1, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। So quick assets is equal to 2 times of current liability. ठीक है, अच्छा लिक्विड एसेट्स कितने के, 8 लाख के। लिक्विड कह लो या फिर क्विक कह लो, एक ही बात है, कंफ्यूज मत होना। ये 2 मल्टीप्लाई उस साइड जाके डिवाइड, 8 लाख डिवाइडेड बाई 2 कितना आ जाएगा अपने पास, करंट लायबिलिटीज 4 लाख रुपीज की। करंट लायबिलिटीज आ गई अपने पास। हमें कैलकुलेट करना है currentratio. Currentratio के लिए दो आइटम चाहिए, क्या क्या चाहिए, current assets upon current liability, ये चाहिए हमें currentratio के लिए, current asset upon current liability. Current liability तो हमने कैलकुलेट कर ली, कितनी आ गई, 4 लाख रुपए की करंट लायबिलिटी आ गई। अब हमें चाहिए करंट एसेट्स। करंट एसेट्स कहाँ से आएंगे? करंट एसेट्स आएंगे liquid assets, that is 8 lakh plus inventory, inventory is 2 lakh, तो कितना हो जाएगा अपने पास ये current assets are 10 lakh, 10 lakh divided by 4 lakh कितना आ जाएगा अपने पास? 5 जीरो है, कैंसिल कर दो 5 जीरो को, बचा कितना 10 बाई 4, 10 बाई 4 को टू फोर से डिवाइड कर दो, सीधा ही 4 से डिवाइड करो तो कितना आ जाएगा अपने पास 2.5 रेशियो 1 अपने पास क्या हो जाएगा current ratio. तो क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर अपने पास है current ratio is 2.5 ratio 1। ठीक है, next question, question number 19। A firm has the current ratio 4.5 ratio 1 and the quick ratio 3 ratio 1. क्या बोला क्वेश्चन ने? इसे स्टार कर लो, 5 स्टार दे दो इस क्वेश्चन को, अच्छा क्वेश्चन है और एग्जाम में काफी बार पूछते भी इस टाइप का ये question. Current ratio is 4.5 ratio 1, ठीक है, and the quick ratio 3 ratio 1। Inventory की वैल्यू गिवन है 60,000, ना तो करंट एसेट्स, ना करंट लायबिलिटी, ना क्विक एसेट्स। सीधा क्या बोला क्वेश्चन ने? Inventory 60,000, find the value of total current assets and the total current liability. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में काफी बार भी आया भी है इस टाइप का। So current ratio is equal to current assets upon current liabilities. Current ratio is 4.5 by 1, cross multiply करेंगे, so current assets is equal to 4.5 times of current liability, ये हो गया अपने पास। सेकंड quick ratio, क्या गिवन है quick ratio अपने पास? quick ratio गिवन है quick assets upon current liability, यही होता है। और ये किसके इक्वल अपने पास? 3 बाई 1 के, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो इसको भी। सो क्विक एसेट्स किसके इक्वल आ जाएंगे? 3 टाइम्स ऑफ करंट लायबिलिटी। ठीक है, अब हमने पढ़ा है कि current assets minus quick assets किसके इक्वल होता है? इन्वेंट्री के इक्वल होता है। ठीक है, इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर ले तो करंट एसेट्स की value 4.5 times of current liability minus quick assets कितने? 3 times of current liability is equal to क्या होगा? इन्वेंट्री, जो कि क्वेश्चन ने खुद ही बता दिया कितने है, 60,000 का। मैं फिर बता रहा हूं इस स्टेप को, देखो हमने करंट एसेट्स और क्विक एसेट्स की वैल्यू कैलकुलेट कर ली, ये अभी तक हम करते हुए आ रहे हैं। इन्वेंट्री का फॉर्मूला क्या होगा? इन्वेंट्री का फॉर्मूला होगा करंट एसेट्स और क्विक एसेट्स गिवन है तो current assets minus quick asset, ठीक है, इज इक्वल टू इन्वेंट्री। अब करंट एसेट्स की वैल्यू क्या है? 4.5 times of current liability. Quick assets की वैल्यू कितना है? क्विक एसेट्स की value 3 times of current liability. ये दोनों वैल्यू उठा के हमने इस फॉर्मूले में पुट कर ली और इक्वल टू कर लिया इन्वेंट्री 60,000। अच्छा, अब हम इसे सोल्व करेंगे, 4.5 से 3 माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? 3.5 times of current liability is equal to 60,000। So current liabilities are 60,000 divided by, multiply है डिवाइड में जाएगा इक्वल टू से दूसरी साइड, 1.5 है, कैसे लिखेंगे? 15 बाई 10 और 10 ऊपर चला जाएगा मल्टीप्लाई में। अरे आ रहा है ना समझ में?
ठीक है ना। अब हम इसे कैंसिल कर लेंगे, सीधा चला जाएगा 4000 और करंट लायबिलिटीज कितने की होगी अपने पास, 40,000 की आ गई करंट लायबिलिटीज। करंट लायबिलिटीज आ गई 40,000 की। क्वेश्चन में कैलकुलेट क्या करना है, करंट एसेट्स। करंट एसेट्स का यहाँ हमने फॉर्मूला लिख दिया 4.5 times of current liability, current liability are 40,000, so 40,000 को मल्टीप्लाई कर लेंगे 4.5 से, आंसर आ जाएगा 1,80,000। अब आपका कमेंट आएगा सर ये एक पॉइंट चार पॉइंट पांच को मल्टीप्लाई करके दिखाओ, तो ऐसे करेंगे 45 बाई 10 पॉइंट हटाओ। अब ये मत कमेंट कर देना सर ये 10 कैसे आ रहा है, ठीक है, पॉइंट हटेगा तो अपॉन में 10 ही जाएगा। इसको कैंसिल कर दो, 4000 को 45 से मल्टीप्लाई कर लो और आंसर आपका यही आएगा, कितना, 1,80,000। So current assets are 1,80,000 and the current liabilities are 40,000। Next question, question number 20A। Current assets 85,000, inventory 22,000, prepaid expenses are 3,000, working capital 45,000. Calculate the quick ratio. Quick ratio calculate करना है तो कैसे करेंगे, देखो वर्किंग कैपिटल उठाओ सबसे पहले तो। वर्किंग कैपिटल का formula current assets minus current liability, ठीक है। वर्किंग कैपिटल कितने की, 45,000 की, is equal to current assets कितने के, 85,000 के, माइनस ऑफ करंट लायबिलिटी। अब मैंने आपको बोला था चाहे इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर लो या फिर वो तीन फॉर्मूले याद कर लो। Working capital is equal to current assets minus current liability, ठीक है। अच्छा, working capital plus current assets is equal to क्या आ जाएगा, sorry, working capital minus current assets is equal to minus of current liability. तो ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा, current liability is equal to current assets minus working capital. एक तो ये हो गया, दूसरा अपने पास ये हो गया। अच्छा, करंट एसेट्स किसके इक्वल आ जाएंगे, working capital plus current liability is equal to current assets. ये तीन फॉर्मूले तीनों को कैलकुलेट करने के लिए, वर्किंग कैपिटल, करंट लायबिलिटी और करंट एसेट्स। चाहे तो ये तीन अलग-अलग याद कर लो या फिर इस एक फॉर्मूले में वैल्यू पुट करके प्लस माइनस कर, दोनों ठीक है, जैसे भी करना चाहो दोनों ठीक है, आंसर वही आना है। एग्जामिनर ये चेक करने वाला नहीं आपने किस मेथड से किया है, क्योंकि मैथ से भाई बहुत सारे मेथड है करने के, ठीक है। और वैसे भी 3-4 नंबर का क्वेश्चन छपना है, उसमें 2 से 3 रेशियो ये आपसे वैसे पूछ लेंगे। सो 45,000 minus 85,000 is equal to minus of current liability minus 40,000 is equal to minus of current liability. तो करंट लायबिलिटी कितने की आ गई अपने पास, 40,000 की। quick ratio के लिए हमें क्या क्या चाहिए, quick assets upon current liability. तो करंट लायबिलिटी तो मेरे पास है 40,000 की। अब बस एक आइटम और बचा, क्विक एसेट्स चाहिए। क्विक एसेट्स कैसे आएंगे, quick assets is equal to current assets minus, question में इन्वेंट्री और प्रीपेड दोनों गिवन है तो दोनों माइनस कर लेंगे। तीन आइटम माइनस होते हैं, कौन कौन से, इन्वेंट्री, प्रीपेड और एडवांस टैक्स। अब इस क्वेश्चन में दो बोले तो हम दो ही लेके चलेंगे। Now the current assets are 85,000, minus inventory is 22,000 and the prepaid is 3,000। Solve कर लो, 85 माइनस 25 दोनों का टोटल करके तो सोल्व करेंगे तो बैलेंस कितना आ जाएगा क्विक एसेट्स अपने पास 60,000 का क्विक एसेट आ जाएगा। इसको यहाँ पुट कर लेंगे 60,000 को, तो इसे चार जीरो से चार zero cancel, six by four solve करेंगे one point five ratio one, कितना आएगा अपने पास 1.5 ratio 1 is the quick ratio. बस इतना ही करना है इन क्वेश्चन में, इतना ही करना है, बस इतना ही छपता है पेपर में। ये लेंदी क्वेश्चन आते हैं लेकिन अभी के लिए इतना ही कर लो, वो आगे आएंगे तब देखेंगे। अभी तो सिर्फ हम एक रेशियो कैलकुलेट कर रहे हैं, पेपर में जो आएगा ना क्वेश्चन उसके अंदर हो सकता है तीन चार रेशियो एक साथ ही पूछ ले। देखो question number twenty B, quick assets 90,000, inventory one lakh eight thousand, prepaid are 2,000। Now working capital is 150, calculate current ratio. Question ditto last वाले के जैसा है, बस क्या चेंज किया, वहां quick ratio पूछा था, यहां क्या पूछ लिया इसने current ratio. मेथड वही है हमारा करने का, कैसे करेंगे। सबसे पहले क्विक एसेट्स गिवन है, क्विक एसेट्स गिवन है 90,000 के, इन्वेंट्री और प्रीपेड है। अगर हम तीनों को ऐड कर ले तो अपने पास क्या निकल के आएगा, करंट एसेट्स, ठीक है। So current assets is equal to quick assets plus inventory plus prepaid expenses, ठीक है। तो तीनों को ऐड करते हैं, 90,000 quick assets plus one lakh eight thousand inventory plus 2,000 अपने पास प्रीपेड, टोटल करेंगे 90 plus one lakh eight thousand plus 2,000, the total is 2 lakh. Current assets are 2 lakh, ठीक है। नाउ क्विक एसेट्स की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि हमें वर्किंग कैपिटल से क्या निकालनी है, अब करंट लायबिलिटी चाहिए। तो working capital is equal to current assets minus current liability. Working capital is one lakh fifty thousand is equal to current assets are 2 lakh and minus of current liability. Solve करेंगे, current liability is equal to 2 lakh minus one lakh fifty thousand, कितना आ जाएगा अपने पास करंट लायबिलिटी 50,000 की अपने पास करंट लायबिलिटी आ जाएगी। 50,000 की करंट लायबिलिटी आ गई। अब क्वेश्चन में क्या बताना है, current ratio. Current ratio का फॉर्मूला क्या होगा, current ratio is equal to current assets upon current liability. Paper में कंप्लीट लिखना, ये शॉर्ट फॉर्म यूज मत कर लेना वहां पे, वरना दिक्कत हो जाएगी आप लोगों को, ठीक है। मैं यहां समझाने के लिए कर रहा हूं। So current assets are 2 lakh and the current liability is 50,000। Solve करेंगे तो ये आ जाएगा four by one. So current ratio is four ratio one. कितना आ जाएगा, four by one means four ratio one is the current ratio. Question number twenty B का आंसर हुआ ये फोर रेशियो वन। तो कितना टाइम लगा हमें, आज तो जल्दी हो गया ये, मैंने सोचा था टाइम लगेगा थोड़ा, ये तो ज्यादा जल्दी हो गया।
क्वेश्चन इस पीपीटी के अंदर तो इतने ही है, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। हमने कितने क्वेश्चन कर लिए वैसे आज? एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात क्वेश्चन कर लिए। थोड़ा जल्दी हो गया ये, हमने थोड़ा सा जल्दी भी कर लिया इसको। तो सात क्वेश्चन हमने किए अट्ठारह बीस मिनट में, मतलब तीन मिनट एवरेज हम एक क्वेश्चन में लगा रहे हैं, बहुत है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with the next question. Next video में हम लिक्विडिटी रेशियो खत्म कर लेंगे और उसके बाद फिर हम सोलवेंसी रेशियो स्टार्ट करेंगे। लिक्विडिटी रेशियो के क्वेश्चन बचे एक दो तीन चार पाँच छह, छह क्वेश्चन बचे, एक दो तीन चार पांच क्वेश्चन है, ठीक है। फिर अपना लिक्विडिटी खत्म, उसके बाद नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे सोलवेंसी ratios. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with question number twenty one. Thank you.